नमस्कार दोस्तों, एडवांस palmistry कोर्स मैं स्टार्ट कर रहा हूँ जूम ऐप पर और उसकी तारीख होगी 18 अक्टूबर 2021 से, नवरात्रि और दशहरा पूरा होने के बाद। सीटों की बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है। जिस व्यक्ति को इंटरेस्ट हो तो कृपया इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें। इस पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, कौन से समय पर लेक्चर रहेगा और क्या डिस्काउंट चल रहा है, कब तक है, वो सारी जानकारी आपको इस नंबर पर मिल जाएगी। तो कृपया इस पर मैसेज डाल दीजिए जिस व्यक्ति को इंटरेस्ट हो। अब ये सरकारी व्यक्ति का पाम है और इनके जीवन में सबसे बड़ा डर लग रहा है, क्या मुझे जेल होगी, ये डर इनको सता रहा है। तो वर्तमान में तो कोई ऐसी संभावनाएं मुझे नज़र नहीं आ रही है, तो चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। अब एक एक करके हम इनके जीवन के पहलुओं को देखने और समझने की कोशिश करते हैं। जब किसी व्यक्ति के हाथ में सीधी या धनुषाकार रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये रेक्टेंगल पाम है। ऐसे लोग मेहनती भी होते हैं और साथ में सेल्स और मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट होते हैं। नुकीला अंगूठा है, फर्स्ट फैलेंज, तो ऐसे लोग जिद से जो चाहिए वो प्राप्त कर लेते हैं, इनका ध्यान बटता नहीं। और सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ 100% लॉजिक यूज़ करेंगे ही। और अंगूठा बड़ा है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति होता है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। और लगभग दोनों उंगलियां सेम ही है। सूर्य की थोड़ी सी बड़ी है, बहुत ज़्यादा बड़ी तो नहीं है, तो हल्का सा हिम्मती स्वभाव होगा, बहुत ज़्यादा तो नहीं होगा क्योंकि बहुत बड़ी उंगली नहीं है। और छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। पर ये उंगली का फर्स्ट सिरा टिल्ट हो रहा है, तो ऐसे लोगों में पैसा कमाने की ललक भी भरपूर रहती है।
बुध पर्वत पर बड़ी लाइन, इस तरह की लाइन हो तो बुढ़ापे में भी व्यक्ति व्यवस्थित इनकम करता है और बुध पर्वत अपने आप में उभार है। सरकारी वकील जो ओहदा जिसे कहते हैं कि पब्लिक पर जिसका कंट्रोल होता है, ऐसे जो बड़े ओहदे वाले सरकारी टीचर टाइप नहीं, जहां पब्लिक से रिलेशन आता है, ऐसे लोगों में कंप्लीट। कई लोग मुझे sarkari job लगेगी कि नहीं लगेगी, बहुत आसानी से आप लोगों को बता देता हूं। एक यहाँ पर यश साइन चाहिए, कोई ना कोई स्क्वायर साइन आपके हाथ में होनी चाहिए। अब यहाँ पर स्क्वायर साइन का मतलब इंटरनेशनल नहीं होता, बड़ा स्क्वायर भी रहा तो इंटरनेशनल से लेना देना नहीं है। सन माउंट पर फिश साइन चाहिए। एक यहाँ पर कोई ना कोई इस तरह की सिचुएशन बननी चाहिए ऐसी, ये छोटी भी हो तो चलती है, इतनी भी हो तो भी चलती है। इस तरह की सिचुएशन बननी चाहिए। यहाँ पर कहीं ना कहीं जुपिटर पर ट्रायंगल चाहिए इस तरह का, छोटा हो बड़ा हो कोई फर्क नहीं पड़ता। और कोई ना कोई एक लाइन, चाहे यहाँ से हो चाहे यहाँ से हो, या आपकी धन रेखा ही ऐसे जाती हो, ये समीकरण आपके हाथ में है तो आप सरकारी नौकरी इजीली प्राप्त कर सकते हो। समय लग सकता है, जिस समय आपके योग होंगे उस समय लग जाएगी। यह सिंपल सी थियरी है। यानी sarkari job के लिए आपके सवालों के लिए टाइम वेस्ट करने की आवश्यकता ही नहीं है। इतनी वस्तुएं देख लीजिए आप। अब आते हैं इनके वापस इनके हाथ पर। यहाँ पर यश साइन है तो व्यक्ति को यश मिलता है, पर यहाँ पर एक क्रॉस भी है। ये जब क्रॉस होता है तो ऐसे लोगों को पिता की ओर से, भाई की ओर से, अरे सॉरी, पिता छोटी उम्र में चला जाता है, या पिता से मतभेद रहते, या पिता से दूर रहना पड़ता है। इस तीन में से कोई ना कोई एक माइनस पॉइंट होता है। और थर्ड चीज होती है, फोर्थ चीज होती है कि जरा सा आगे बढ़े तो कोई ना कोई टांग खींचने वाला व्यक्ति मिलता है। ये चाहेंगे तो मैं इसका उपाय दे दूंगा इनको। और ये इनका सवाल भी था, ऐसा क्यों होता है मेरे पास। अब यहाँ पर जो स्क्वायर बने इसका मतलब इंटरनेशनल रिलेशन से कोई लेना देना नहीं है। अब इनकी साइनों की ओर चलते हैं। एक साइन यहाँ पर है और एक साइन और है।
इतनी साइन ये दिखा पाए। फोटो निकालने में काफ़ी कमज़ोर व्यक्ति थे ये। और ये लाइन जब इस तरफ जाती है तो ऐसे लोगों के जीवन में बड़े बड़े लोग संपर्क में आते हैं। और मुझे लगता है ये शनि पर्वत यहाँ से बीच में से दबा हुआ है। अगर इस तरह का दबा क्षेत्र हो तो भी 3 माइनस पॉइंट मिलते हैं। एक तो जीवन भर इंटरेस्ट पे करना होता है, चीज़ें देरी से मिलती है, मिलती जरूर है पर देरी से मिलती है, और हार्डवर्क, ये 3 वस्तुएं जीवन में रहती है। इनका जुपिटर माउंट भी खराब है, पूरा शनि पर्वत की ओर अतिक्रमण कर रहा है। तो ऐसे लोगों को पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं रहती है, तो इनकी भी ये समस्या है ही है। ये मैं इनको उपाय दे दूंगा। यहाँ पर एक ट्रायंगल नज़र आ रहा है। ये व्यक्ति को पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ करवाता है और इनके जीवन में सरकारी लाभ हो चुका है। एक लाइन और दो लाइन, ये जब लाइनें होती तो व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट होते हैं। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुण व्यक्ति में रहते हैं। अंदरूनी मंगल काफ़ी उत्तम है तो शारीरिक ऊर्जा काफ़ी उत्तम रहेगी इनके जीवन में। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है। ऐसे लोग जब किसी से मिलते तो एनर्जी के साथ मिलते हैं, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। अब कोई भी आम इंसान होगा तो ये इसको ट्रायंगल समझ लेगा। ये एक लाइन गई, ये भी अधूरी टच नहीं कर रही है, ये अलग लाइन है और ये अलग लाइन है और ये दूसरी लाइन। और यहाँ पर जब क्रॉस बनता है तो व्यक्ति को हमेशा डर लगा रहता है, मेरा क्या होगा, मैं आज जहाँ पर उससे नीचे गिर जाऊँगा, तो इस तरह का डर भय सताता है ऐसे लोगों को। और इतनी छोटी भी लाइन भी हाजमे का प्रॉब्लम देती है।
और चंद्र पर्वत व्यवस्थित है तो विदेश में घूमने का भी अवसर मिलेगा जरूर जीवन में। ये लाइन यहाँ पर शेयर सट्टे में इनको भविष्य में इंटरेस्ट दिलाएगी। और शुक्र काफ़ी उत्तम है, तो जब शुक्र अच्छा होता है तो लग्जरी लाइफ का शौक रहता है और उसे पूरा भी करते हैं। कई लोगों को पसीना खूब आता है, ये सबके साथ लागू नहीं होता। अब इनकी हृदय रेखा को देखते हैं, जब दो भागों में डिवाइड होती है तो ऐसे लोग अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से समझा पाते हैं, बहुत अच्छी तरह से। सेकंड, थोड़ा सा झुकाव हृदय रेखा का मंगल की ओर होता है तो व्यक्ति को गुस्सा भी ज़्यादा आता है। और ये गुरु को टच कर रही है हृदय रेखा, तो भरोसे लायक इंसान होते, किसी के 100 रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएंगे। हृदय रेखा थोड़ी सी मोटी है तो झंझटों भरा जीवन रहता है, सुबह से लेकर शाम तक कोई ना कोई आपाधापी लगी रहती है, फ्रीनेस नहीं होती, पर्सनल लाइफ इतनी उत्तम जी नहीं पाते। हाँ, इतनी भी मोटी नहीं है पर है ज़रूर। माइंड लाइन को देखे तो 2-3 टुकड़ों में चल रही है, तो उतनी भी क्लियरिटी फोटो में चाहिए वैसी नहीं है, पर फिर भी व्यवस्थित है फोटो। और एक यहाँ से भी माइंड लाइन स्टार्ट हो रही है, इसका मतलब है प्लानिंग भरपूर बनाना। ज़्यादातर प्लानिंग कागजों पे रहते, इम्प्लीमेंट नहीं होते, इस तरह की कंडीशन होती है। और ये लाइन सीधी चलकर यहाँ तक जा रही है, तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी इनमें धार्मिकता आती जाएगी, सपने बढ़ जाएंगे इनके जीवन में। बाहर वालों के लिए उत्तम होते ये लोग, घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करेंगे और वो व्यक्ति चेंज होते रहते हैं। अब इनका जो भी प्रॉब्लम है वो जीवन रेखा पर है। मैं एक एक करके इनके प्रॉब्लम दिखाने की कोशिश करता हूँ और इनका जेल वाला जो प्रश्न है उस पर भी आऊँगा। धन रेखा पर एक लाइन ने काटा है, वो ये काटी, ये लगभग मेरे हिसाब से 34 के आसपास या 33 के आसपास है। यहाँ पर ये फोल्ड थोड़ा सा हो रहा हाथ, तो इसको 34 या 33 पकड़ सकते हैं। एक 36 में बहुत बड़ी राहु रेखा ने काटा था, और इस काटने के बाद इनके जीवन में इस फोटोग्राफ में वापस आते हैं। काटने के बाद यहाँ से जीवन रेखा दूसरी चालू हुई और इसी पीरियड में इनकी एज ऑफ 36 के आसपास इनकी जॉब लगी, sarkari job. इसके पहले ये दूसरा काम करते थे। अब इनकी एज 40 में शादी हुई है, तो वो रेखा भी देखते हैं और वापस उस फोटोग्राफ पर मैं लेकर जाऊंगा। ये लाइन ने इनके जीवन में सेनाई का काम किया। 40 में इनकी शादी हुई। इस लाइन को इस फोटोग्राफ में और अच्छी तरह से देखते हैं। ये देखिए, ये यहाँ पर टच कर रही है। उसके बाद ये छोटी छोटी राहु रेखा इनको परेशान कर रही है। ये शादी के बाद एक साल के बाद एक या 6 महीने में एक राहु रेखा आई और एक 42 के आसपास भी राहु रेखा है। तो ये छोटी छोटी राहु रेखा इनको डर पैदा कर रही है और इस पर मैं बाद में आता हूँ जब धन रेखा पर आऊँगा तो। उसके बाद एक लाइन ये जो है, ये मुझे ऐसा लग रहा है कि वापस कोई स्त्री इनके जीवन में आएगी इस लाइन की वजह से। ये लाइन लगभग माइंड लाइन को टच कर रही है और ये पीरियड होगा इनके जीवन का 45। पूरे संकेत इस तरह के लग रहे हैं। फिर उसके बाद 47 में राहु रेखा काटेगी, 49 में काटेगी, उसके बाद 53 में काटेगी। जब आपको कहीं पर यहाँ पर ना दिखे राहु रेखा तो इस रेखा की राहु रेखाओं की एज बता दीजिए। मैं वापस भूल गया। ये 45 के आसपास रिलेशन दिख रहा है, 49, 53, 50, 52 एंड हाफ, और उसके पहले भी एक छोटी रेखा है, या 53 पकड़ लीजिए, फिर 55, फिर 58 और 4 साल के बाद 62। ये इस तरह से राहु रेखा इनको बार बार परेशान करेगी। अब सरकारी लोगों में जब राहु रेखा काटती है तो इनको तकलीफ होती ही है। डिपार्टमेंटल इंक्वायरी आने के चांसेस काफ़ी उज्जवल बनते। मैं इनको सलाह दूंगा, आप डेली स्ट्रीट डॉगों को सुबह शाम खाना खिलाइए, क्योंकि आगे चलकर भी राहु रेखा है तो आपको डिस्टर्बेंस आएगा, आएगा और आएगा। फिर एक बदलाव इनके जीवन में 53 से लेकर 58 तक में कभी भी इनके जीवन में बदलाव आएगा, और ये पॉजिटिव बदलाव होगा, नेगेटिव नहीं है, क्योंकि बाहर से निकल रही है। या तो व्यक्ति देश बदलेगा, शहर बदलेगा, घर बदलेगा, या व्यवसाय बदलता है, या ऐसे लोगों की बदली भी होती है, दूसरे शहर में भी जाना पड़ता है। और 58 के आसपास ऑफशूट भी है, और उसके बाद हर 4-5 सालों में ऑफशूट कंटिन्यू है, तो ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है। पर इनका जो घर का सवाल था, तो मैं उस सवाल का अभी वर्तमान में इनका जवाब नहीं दे पाऊँगा, क्योंकि ऐसी कोई ऑफशूट या ट्रायंगल मुझे नज़र नहीं आ रहा है कि मैं इसके बारे में जवाब दे पाऊँ। हाँ, यहाँ ज़रूर सर ट्रायंगल वायंगल बन रहे तो यहाँ पर प्रॉपर्टी का मैं बता सकता हूँ, पर उसके पहले कोई योग होगा तो मुझे कोई आइडिया लग नहीं रही है। हाँ, साइन अच्छी है और यहाँ पर कोई ट्रायंगल वायंगल बनता होगा इस जगह पर तो घर का योग बन सकता है। दूसरे फोटोग्राफ में भी देखने की कोशिश करते हैं। और ये लगभग 40 के आसपास कोई नियर एंड डियरर की भी डेथ हुई होगी या होने वाली है ये। और ये देखिए 38 के आसपास या 39 के आसपास हो चुकी होगी। और यहाँ से इनकी नई जीवन रेखा चालू हुई 36 के आसपास, और ये राहु रेखा पूरी होते ही इनके जीवन में sarkari job का योग लगा, बदलाव जिसे कहते हैं ना। पहले ये अलग व्यवसाय में थे।
अब इनकी धन रेखा पर देखें, लगभग 37 के आसपास छोटा सा कट था। अब देखिए इनकी जॉब लगी है 36 के आसपास। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे, अगर स्क्रीनशॉट लोगे तो यहाँ पर क्लियर कट आपको एक छोटी सी फिश साइन नज़र आ रही है धन रेखा के बाजू में। फिर ऐसी लेफ्ट साइड में दिख रही है ये 41 का कट, जो इनको आर्थिक नुकसान, और ऐसा कट अगर हो तो जॉब वालों को जॉब भी चली जाती है, पर इनकी अभी तक जॉब गई नहीं है और जाने के चांसेस मुझे नहीं लग रहे। पर ये लाइन रहेगी तब तक इनको टेंस बना रहेगा। उसके बाद क्योंकि नहीं जाने का कारण कंटिन्यू धनरेखा एज it is है, तो कोई चांस नहीं है जॉब जाने के। ये एक साइन यहाँ पर भी बन रही है, तो हो सकता है एक आध डेढ़ साल में कोई प्रमोशन भी इनको मिल जाए, इस तरह के भी चांसेस है। उसके बाद एक प्रमोशन यहाँ पर भी दिख रहा है 53 के आसपास भी। फिर छोटे छोटे प्रमोशन इस जगह पर भी नज़र आ रहे हैं, और यहाँ पर इतनी क्लियरिटी नहीं है तो मैं बता नहीं पाऊँगा। एक यहाँ पर भी कुछ नज़र आ रहा है, पर यहाँ पर धन रेखा में दम नहीं है। अब इन्होंने जेल का सवाल पूछा, फिर वापस इस फोटोग्राफ पर आएंगे। धन रेखा पर जाने के पहले इनके धन रेखा पर जो कट दिख रहे उसके बारे में चर्चा करेंगे। ये कट 41 का मैंने बता दिया। फिर एक छोटा कट 46 के आसपास भी लगेगा, 48 के आसपास भी लगेगा, और ये इन्वेस्टमेंट होगा 53 के आसपास इनका। और सेकेंडरी लाइन है, ये भी इन्वेस्टमेंट कराती रहेगी कोई ना कोई, तो ये भी फल इनको मिलता रहेगा। धन रेखा पर 36 तक या 36.5 तक ऐसा कोई दम नहीं था इनकी धन रेखा में, तो ज़्यादा इनकम रही नहीं होगी इनके जीवन में। इसके बाद यहाँ से इनकम जनरेट हो गई होगी।
फिर ये कट आया जो अभी ये मुसीबत में है, इनको डर लग रहा है मेरी जॉब चली जाएगी, पर उसके बाद धन रेखा में ऐसा कोई माइनस पॉइंट नहीं नज़र आ रहा है। और यहाँ पर इतनी स्पष्टता नहीं है, इसको कलर के अंदर देखने की कोशिश करते हैं। फिर स्पष्टता यहाँ से है 58 से लेकर अप टू एंड तक, फिर ये इन्वेस्टमेंट से जो इनकम होगी वो अलग। तो ये जो गैप है इसको देखने की मैं कलर में कोशिश करता हूँ। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम मुझे नज़र नहीं आ रहा है। फिर 56 से लेकर 58 तक बहुत कमज़ोर धन रेखा है, यहाँ पर कोई ना कोई मुसीबत इनके जीवन में आ सकती है, बड़ी डिपार्टमेंट इंक्वायरी का सामना ये कर सकते हैं, या फिर खर्च अधिक रहेगा। और एक कट 59 में भी है, तो कोई ना कोई आर्थिक कष्ट भी जाएगा। और उसके बाद 61 तक ये लाइन चल रही है, 60 61 तक। और बाद में ये इन्वेस्टमेंट से जो पैसा जीवन भर आता रहेगा। इन्वेस्टमेंट तो इनके जीवन में 37 38 में भी कुछ ना कुछ हुआ होगा। अब जेल जाने के लिए व्यक्ति कमाने वाला जब जेल में जाता है तो उसकी धन रेखा पूरी खराब हो जाती है। ऐसी कोई धन रेखा इनकी यहाँ पे ख़राब नहीं है। जो कलर फोटो में यहाँ पर इतनी 1.5-2 साल के लिए ख़राब दिख रही है, इसके अलावा कोई ख़राब नहीं दिख रही है। पूरी सूजन हो जाती है, बिना थ्रेड की रहती है। तो कोई टेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। इनकी जॉब जाने के चांसेस मेरे ज्ञान के अनुसार तो कुछ भी नहीं है, और ना अभी कोई ऐसी हैवी राहु रेखा ने काटा है। तो आगे इनकम के रास्ते क्लियर है। केवल 56 से 58 तक का जो समय रहेगा वो काफ़ी टफ रहेगा इनके लिए, उसको छोड़ के कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।